दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं Edu bagicha। दोस्तों आज हम बात करेंगे the youth icon Neeraj Chopra के बारे में। आपने सुना भी होगा कि द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए। द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू महाराणा के वंशज हो, फेंक जहाँ तक भाला जाए। और आखिरकार ये भाला सारी बंधन बेड़ियों को तोड़ते हुए ओलंपिक की दुनिया में शानदार प्रदर्शन करते हुए भारत को गोल्ड मेडल दिलाई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Neeraj Chopra the youth icon के बारे में, जिन्हें प्यार से मोगली भी कहा जाता है। उनका जन्म 24 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में हरियाणा के एक छोटे से गांव खांद्रा में हुआ था। वे एक किसान परिवार से बिलोंग करते थे। बचपन में अत्यधिक मोटे होने के चलते उनके परिवार वालों ने उन्हें अधिक समय खेलों में देने के लिए कहा और इसी खेल खेल में वे मिले जेवलिन थ्रो के खिलाड़ियों से और वहीं पानीपत के शिवाजी स्टेडियम में मात्र 11 वर्ष की अवस्था में 25 मीटर भाला फेंककर सारे खिलाड़ियों को दंग कर दिए थे। और शायद ये वही समय था जिससे वो तय होना था कि ये लड़का ओलंपिक के दुनिया में कदम रखेगा। और अंततः 2016 में इन्होंने पोलैंड में हुए IAAF world cup under 20 में इन्होंने छियासी दशमलव चार आठ मीटर भाला फेंककर अपने नाम गोल्ड मेडल दर्ज की। और इसी के उपलक्ष्य में भारत सरकार ने इन्हें आर्मी में जेसीयू के पद पर नियुक्त किया। पुनः 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए एशियन गेम्स में अट्ठासी दशमलव जीरो छः मीटर भाला फेंककर उन्होंने पुनः अपने नाम गोल्ड मेडल दर्ज की। लेकिन 2018 में ही इन्हें कंधे में चोट लग जाने के चलते ये खेल को कंटिन्यू नहीं रख पाए, परंतु एक शानदार वापसी के साथ सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंककर इन्होंने Tokyo Olympic में भारत को स्वर्ण पदक दिलाई। ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले अभिनव बिंद्रा के बाद दूसरे खिलाड़ी बने हमारे प्यारे Neeraj Chopra. So thank you Neeraj Chopra for this great achievement. Radhe Radhe.